हेलो फ्रेंज, अक्सल आपने देखा होगा कि जब भी किसी वेल मिचूर इंसान के अंदर मदुमे का खतरा दिखाए देता है तो वो उसे पहचान नहीं बाता है और अंत में जाकर डॉक्टर से ही उसे पता चलता है कि उसे डायमेटीस हो चुकी है तो फिर बच्चों के केसिस में आपका क्या कहना है? बच्चों के केसिस में आप बिल्कुल भी पता नहीं लगा सकते हैं कि बच्चों को शुगर है या नहीं है आईए जानते हैं कुछ ऐसे ही लक्षन जिन्हें देखकर आप पता लगा सकते हैं कि बच्चों के अंदर मदुमे का खत्रा है या नहीं पॉइंट नमबर वन अगर आपके बच्चे को जरूरत से ज्यादा प्यास लगती है तो ये एक ऐसा लक्षन हो सकता है जिसकी वज़े से आप देखकर अच्छे तरीके से पहचान सकते हैं कि आपके बच्चे के अंदर डियाबिटीज का खत्रा बढ़ता जा रहा है जी हां अगर आपने अक्सर देखा हो और गौर किया हो तो बच्चों के पास पानी पीने तक का समय नहीं होता है इसलिए नहीं क्योंकि वो बहुत बिजी होते हैं बलकि इसलिए क्योंकि उन्हें स्कूल जाना होता है सारा हूंबग पूरा करना होता है खाना खाना होता है कार्टूंस देखने होते हैं इन सारी चीजों के अंदर वो पानी पीना भूल जाते हैं जिसकी वज़े से कई वार बच्चे डी हाइडरेट भी हो जाते हैं। इसलिए बच्चों के अंदर डी हाइडरेशन होना नॉर्मल है। लेकिन बच्चों को ज़्यादा प्यास लगना नॉर्मल नहीं है। अगर आपका बच्चा मान लीजे 5-7 ग्लास पानी पूरे दिन में पीता था और अब वो 10-12 ग्लास पानी पूरे दिन के अंदर पी जाता है। तो आपको इस बात पर ध्यान देने की बहुत जरूरत है क्योंकि यह कारण हो सकता है कि आपके बच्चे के शरीद के अंदर डाइविटीस का खत्रा बढ़ता चला जा रहा हो। पॉइंट नॉमर टू बार बार वाश रूम जाना टॉयलेट करने के लिए। जी हाँ बच्चे जितना पानी पीते हैं उसी के अकॉर्डिंग वो टॉयलेट करने के लिए जाते हैं। लेकिन टॉयलेट करने की भी एक सीमा होती है खास करके बच्चों के अंदर। इसी लिए अगर आपका बच्चा जरूरत से ज्यादा वाश रूम टॉयलेट के लिए इस्तेमाल करता है तो आप इसे देखकर भी पहचान सकते हैं कि आपके बच्चे के अंदर डाइबिटीज का खत्रा पड़ता चला जा रहा है। इसी लिए अगर आपके बच्चे का वजन संतूलित था और अचानक से कम हो गया है तो आपको उसका मदू में का चेक अप जरूर करवाना चाहिए। धकावट का एहसाद जरूर से ज्यादा होना। आपने अक्सर देखा होगा कि अक्टिव होते हैं। उन्हें किसी भी टाइक खेलने के लिए कहा जाए तो तुरंद खड़े हो जाते हैं। लेकिन वहीं दूसरी गरब अगर आपका बच्चा बाकी बच्चों की तरह एक्टिव नहीं है तो आपको उसका मदू में का चेक अप जरूर करवाना चाहिए। पॉइंट नमबर फाइल डाइबिटीज का सबसे बड़ा सिम्टम्स और लक्षन यह हैं कि जिस भी इनसान को डाइबिटीज की बिमारी होती है उसका कोई भी घाव सही तरीके से और जल्दी नहीं भरता है। बच्चे को खेलने में या फिर किसी और चीज में कोई चोट लग गई है और दवादारू करने के बाद भी वो जल से जल ठीक नहीं हो रही है और उस खाव को भरने में काफी समय लग रहा है तो आपको अपने बच्चों को डाइबिटीज का टेस्ट जरूर करवाना चाहि दोस्तों यह कुछ ऐसे लक्षन जिन्हें देखकर और लुक आफ्टर करके आप अपने बच्चों के अंदर डाइबिटीज के खत्रे को कम कर सकते हैं और वक्त रहते इस पर रोग थाम कर सकते हैं इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूस को हमाई साथ शेयर करिए मेर अपने बच्टर कर दो समने कर दो नह जब्यूस को कर दो घटढे हैं झाल